नमस्कार दोसों आप शभी का बहुत बहुत श्वागते दोसों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तीन अगस दो जर्बाई श्याप के राशी फल की बारे में दोसों सुरुआत करते हैं आपकी जूनकाल की एक बहुत यच्छे ग्यांसी दोसों दुख क्या है द अपने बेटे के चले जाने शी दादा जी को बेहद अफ्शोष था पर उन्होंने अपनी बहु और पोते-पोती के भविश को पहला अस्तान दिया और अपने गमों को छोड़ कर नई रहा पर चलने का जजबा अपने घरवालों को दिया लेकिन एक शाल बाद ही उनके पो उन्हें शयम से काम लिया घर की बेटी की ओर ध्यान देते हुए आगे बड़ी शमी के शाथ धलती उमर के कारण दादा जी ने भी बीदा ले ली अब घर में बश मा और उनकी बेटी थी एक उशाल परिवार बिखर गया था अब बेटी बड़ी हो रही थी जिसके जून मे एहम फ्यसले उनके शामने हैं पर मन में उदाशी और बेचेनी हैं महत चोदा वर्ष की आयू में पीता और भाई को खो देने की तकलिफ है पर हमेशा अपनी मा की शीक पर जीवन में आगे बढ़ती रही हमेशा एक हंस्ता चेहरा के लिए उसने अपने जीवन को गले लग कर रखा था एक दिन अकेले पन के बान तुट गए और उसने भरी हुई आखोंशे अपनी मा से पूछा मा आप हमेशा कहती हो कि हमारी जिन्दगी बहुत अच्छी है दुनिया में बहुत तकलिफ है पर हमारे शात इश्वर है लेकिन मुझे तो यह नहीं लगता एके करके शब चले गए आज केवल उनकी यादे हैं तब माने उसे जवाब दिया बेटा मैं मानती हूँ तुने बहुत कम उम्र में अपने पिता और भाई को खो दिया तुझे उनकी कमी महशुस होती है लेकिन बेटा तेरे पिता ने इस तरह की वयस्ता की थी कि हमें कभी किशी के आगे हाथ नहीं फेलाना पड़ा नो हमारे शर से 36 और नो कभी तेरी परवरिश में कोई कमी हुई तेरे और मेरे नशी में उन शब से दूर जाना तय था पर इश्वर में बिश्वास रखते हुए हमने हमेशा उनका आदर करके जिंदगी गुगल लगाया उस कारण ही हमे इस दुख को शेहन करने की तागत मिली अगर यह हिम्मत नहीं होती तो आज हमारी जिंदगी एक अभी शाग बन जाती ज्या दोसों इसे शीक यही मिलती है कि खुशी और गम एक शीके के दो पहलू है और हर एक पहलू जिंदगी में दस तक देता है बश वैक्ति को गम को बड़ा नहीं बलकि छोटा करके देखना चाहिए तो आज दिन बुदवार श्रावन माच के शुगल परस के शच्टी तिति है दोस्त नाम के नशत्र श्रवाशी दिनाम का शुवियोग और शादिनाम जिसे बड़े शुवियोग बन रहे हैं दोस्तों राहू कल कर शमय अर्थात अशुर शमय यश में ध्यान रहे आप कोई भी विशुब और महत्पून कारें को भूल से भी ना करें तो दोस्तों यश रहेगा दोपार के 12 बचकर 33 मिट लेकर दोपार के 2 बचकर 10 मिट तक दोस्तों चंडर माए दिन करने राशी पर शमचार करेंगे वाई दोस्तों से शाथ बात करते हैं कि जो गन्हों की तिती है इनका प्रवाव आपकी राशी पर क्या होगा किन-किन चीजों को लेकर यश में आपको शाव दोने ना होगा और आगर कौन-कौन से कारी आपके लिए भागी चले होंगे दोस्तों यश में आपका लग लाइप के शरह हीगा श्वास के सरह हीगा किरेड के शरह हीगा दोस्तों यश में आपका पारली जोन के शरह हीगा आर्थी सिती और धन को लेकर सितियां के शिवत दोंगे इन शबी की महत्तपुन जान कर देंगे तो दोस्तों वीडियो को बिलकुल ही मिशना क और शुरू स्रेकरं तक जरूर देखेगा वीडियो के अंत में एक बहुत अच्छा उपाय है जो ने करके इन दिनों को आप बहुत ज़्यादा भाग इशाली बना पाएंगे तो दोस्तों वीडियो को अंत दक देखेगा दोए दोस्तों बात करते हैं दोस्तों कुछ शमय से अस्त वैस्त हुवी चीजे यश में पुना वैस्तित होना शुरू हो जाएंगी वैस्ता के बावजुद भी अपने परिवार वपिर शमन्दियों के साथ कुछ शमय जरूर वैस्तित करें इससे आप अपने आपको तरह मुक्त और उर्जावान करेंगे युवाओं को भी मैट पर दियां मिलने के योग बन रहे हैं और इसको प्राण दोस्तों एश में अगर आपकी शावधानी को लेकर बात करें तो दोस्तों ध्यान रखें कि विरोधी लोग यसमें जलंग की भावना से आपकी बदनामी और पर जूठा आरूप प्राइश में नहीं करें तो आपके लिए इसमें अच्छा रहने वाली हैं इसको प्राण दोस्तों एश में आपके लिए शुमोंगे आपको बता दें कि याश में आप अधिक शकार्तमग या फिर अधिक नकार्तमग भी हो शकती है इसलिए दोस्तों पस्तिती को जैसा है वेशे ही देखने की खोशे करें अपनी भावनों को दूर रखकर प्रैटिकल रहने की आपको इसमें अवश्य रहता होंगी करेबी वेक्ति की खिलाफ आपको किसी वेक्ति दोरा भड़काए भी जा सकता है तो दोस्तों इन वेक्तियों पर बिश्वास न को रहें और किसी से लड़ाई जहड़े करते करने स्वेश में आपको शाहधार नहीं ये आपके लिए बैतर होंगे और इसकी ब्राहत दोस्तों है जमें आपके लिए शुमेंगे आपको बता दे कि किसी भी निद्ले को लेने में दिल की अपेक्चा आपको अपने अंदर आत्मा का आवाज सुनना चाहिए दोस्तों आपका कर्म और प्रुशार्थ आपके हर काम में शफलता और पुलबदी परदान करने वाला है दोस्तों घर की गतिवदियों में भी आपका शयों के समय रहने वाले हैं दोस्तों आपके अंदर बढ़ रहें डर की वज़शे आप आगे बढ़ पाना आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल भी होगा मानसे की जरिता प्राप्त करने के लिए हनमान चलेट सा का पार्ट करना यश्मे आपके लिए लाब दायक रहने वाले हैं और इसको प्राहत दोस्तों यश्मे आपके लिए श्मे होगी आपके दिंचरिया के लिए जो समय होगी दोस्तों आपको बदा दे कि कोई भी काम जल्दवाज में ना करके पहले उसके सारे पहलू पर अच्छे तरह से सोच बिजार कर ले क्योंकि दोस्तों शमय को अनुकुल बनाने के लिए कुछ मेनत करनी पड़ेगी विद्यार्थियों को भी 35 परदा शमन्दी कारियों में शफलता मिलेगी आपके आप मिश्वास दधा कारी शमता भी यश में निखरने वाले हैं लेकिन दोस्तों यश में आप घर के बड़े बजुर्गों वरिष्ट वर्तियों का उचित संबन करें अचाना की किसी खर्च के सामने अने से आर्थिक सिद्धी भी थोड़ा बिगड सकती है दोस्तों यश में चेचेरे भाईयों के शाथ संबन्दों में थोड़ा सा खटावा सकता है तो दोस्तों इसे आप भजने की कोशिश करें यह आपके लिए बहतर रहने वाले हैं और इसका प्राहन दोस्तों यश में मांसिक रूप से आप अधिक गंबीर और श्वस्त महसूस भी करेंगे जिस विसेफ को पाने के लिए आप प्रयत्र कर रहे थे दोस्तों उसके बारे में आपका अत्मिश्वास और अधिक बढ़ेगा दोस्तों आपको बदा दे कि यह श में आपके अंदर एक ही खुबी रहेगी अपनी परतिबाओं को और अधिक निखारने का प्रयाश करें दोस्तों के शाध भी बैतरी शमय वैश्में वहतीत होगा इसको प्रयाद दोस्तों आपका शयोग वैश्ता को शमाल लेगा अपने शोभाओं में सजटता वपिर लचिला पन बना कर रखे यो अवर्ग अपने टार्गेट को हशिल करने के लिए और अधिक प्रयाश करें और इसके प्रांद दोस्व यह में आपके लिए आपको बदा दे कि किसी एक काम पर ही पूरी तरह से निवर होने के विज़र से काम समदित गती में कुछ थोड़ा सा कमी भी आशकता है पेसे की चिंदा यह में आपको थोड़ा सा सता भी शकता है परिवार से दूर रहना आपके लिए आपके अंदर हम जो हैं सिकनेस की भावनाय ला सकता है दोस्तों ये जो आपके लिए शमय होंगे आपको बता दें कि पुराण मीत्रों के साथ बदलते हुए रिस्तियों को देखकर आपको दुखी भी होना पड़ सकता है दोस्तों ये शमय बिगड़े वे शम्बंदों को अधिक प्रतन करके ठीक करने की कोशिश ना करें ये आपके लिए बैतन होगी अपने दोस्तों भवश में कारी करने के लिए अपने ध्यार को अपने कारें परती केंधित रहें और भवश में आप अचीशी सपलताओं को पराव करने वाले हैं और इश्कुप्रान तो सेश में अगर आपकी केरियर को लेकर बात करें तो दोस्तों आवश्यक कारियों में कुछ रुकाउटें भी आशकती है यह में ग्राइश्तितियां आपके पक्ष में उत्रा नहीं है जितना आप सोच रहे हैं इसलिए दोस्तों धैरी बराकर रखना आपके लिए उचित रहेगा उचित समय आने पर शमस्या स्वाता ही हलो जाएंगी यह में महत्पूर्ण कारियों को जो है पहले पूरा करने का प्रयाश कर लें यह आपके लिए बैदर होंगे और इश्कुप्रान दोस्तों यह में आपके केरियर के लिए जैसे होंगे दो दोस्तों उस पर ध्यारी तथा गंविड़ता से कारिक करने की जैस में जरूरत होंगी और इसकी प्राण दोस्तों यह में आपके वाइक शाय के लिए आपको बता दे कि अधिकतर समय मार्केटिंग शमंदी कारियों में लगाएं कुछ शकारत्मक शंपर के इसमें अस्था होगा और इसके साथ ही दोस्तों आपको बता दे कि मिडिया अत्मा पहुंद दोवारा आपको कोई महत्मुन अनुमन भी अर्थ में प्राप्त हो सकता है आर्थी की सिर्थी भी एसमें थोड़ा सा बैतर होने वाली है इसको प्राण दोस्तों यह नोकरी पेशा व्यक्तियो पती-पत्नी में आपसे समझे स्यस्मे स्वार्द पूर्ण रहने वाले हैं और इसको प्राण दोस्तों में आपके लव लाइफ के लिए दोस्तों आपको बता दे कि पती-पत्नी दोनों का घर और वशाय में समझे स्वार्द बनाकर रखना पारिवरिक वह पिर आपसे आपके श्वास्त के लिए दोस्तों आपको बता दे कि पिछले कुष्ट में से चल रही शारिक परिशानी ये खत्म होगी और आप काफी हद तक रहात मेसुद करेंगी प्रदों अभी भी श्वास्त का आपको ध्यान रखना चाहिए क्यों दोस्तों मौस्व का प्रभाव यश्मे अत्यादिक सर्दी से अपना पचाव करें ये आपके श्वास्त के लिए श्मे बैतर होंगी दोस्तों यश्मे आपको कौन से उपाय को करना चाहिए दोस्तों बुदवार का दिन है यश्मे अवजियोन में आर्थिक लाब और किशी भी प्रकार के शंकट निवार या परियोग अकेश 424-84 दिनों तक अवशी करें अगर ज्यादा शमस्या है तो दोसों कम शमस्या हो शुरूआत हुई हो तो दोसों कम शेकम अकेश दिन तक अवज़तार करें इसे दोस्तों शवी प्रकार की बिगने दूर होते हैं घर में निश्य ही धन पराप्थ होता ह दोस्वों अगर आपका कारे पिछले 5-10 शालों तक नहीं बना है तो दोस्वों अधिक्तम 84 दिनों तक इस उपाय को करें दोस्वों 100% आपका ये उपाय शफल होंगी जो उनकाल की शारी शुमर्शाएं खत्म होंगी तो दोस्वों अमेद करतें कि आज कोई है वीडियो सब्सक्राइब कर लिए धन्यवाद